कि जहीं दोस्तों के प्लेटपर में सब्सक्राइब का स्वागत है मैं रिक्ता अग्राल हम लोग हीट के लक्ष्ट को पॉड़ आई हैं और उसमें काफी लक्ष्ट आपके कंप्लीट हो चुके हैं सिर्फ तीन से चाल लक्ष्ट और और बचे हैं आपके प्रेटिकल पॉइं पर यानि हम लोग में जितना कुछ अभी पड़ा है वह बहुत कम पड़ा है ठीक है विक्रण के बारे में अब लोग में जितना पड़ा है वह बहुत कम है उससे जाथ काफी कुछ आपके एक्जाब में रिडिएशन से रिलेटे इस फूपिक थीड़ी में सब्सक्ति हैं धिने रिडी हट Effects से ही लिए गई नहीं हैं आपके स्लेबस बाहर एक भी टोपिक नहीं हो गाई अश्येपस एक भी टॉपिक चूटेगा नहीं थैना यह वी स्लेबस का इस ना कि आपके स्वेबत से ही वर्ड्स पी हम उठा रहे हैं ऐसा नहीं कि हम वर्ड्स अपने तरफ से जोड़ा है तो आज हम लोग इस टॉपिक के बारें बात करेंगे तो सबसे पहले जारेंगे कि उश्मा का विक्रण या रेडियेशन अनर्जी होती क्या है और इसकी प्रोड्ये बलेटे में होते हैं और इसकी पॉपर अब दो इसकी सबद्वेशन पहलेज़ है तो हम भी इतव इतम के बनें हैं हर बोड़ी अप्रेचाव खांस जिचांथ जिचांगे बाड़ी का तेमपरेचिर फसे होता रहाग है यह क्या है एक्जिच फिसे नीचे प्र क्योंकि इससे रीचे कोई नहीं होता है हम लोग इसको पहले ही पाड़ चुके हैं तो अगर कोई भी बाड़ी है जिसका टेप्रेचर जीरो केल्वीन से जादा है ठीक है ऐसी बाड़ी क्या करती है रेडियेशन को एमिट करती है यानि विक्रण का उत्सर्जन करती है इसी बाड़ी रेडियेशन करती है ठीक है यह यह बाड़ी रेडियेशन को एमिट परती है उस बाड़ी के पास छमता होती है कि वो radiation को absorb भी कर सकते हैं यानि कोई भी body है जिसका temperature 0 Kelvin से जादा है ऐसी body radiation को與 साहँ साहथ rivalry तक अप्सोर्शन भी करेगी साहथ साहथ व्यक्रण का अप्सोर्शन भी करेगी कि आप लोगी करेगी और ये क्या पहली है कि आप सर्जन भी हो रहा है है और उन स्राही सोच आप नेध्याद यह इसके बारे लिड़ा है रेडियहे के जयादा होता है कि इसके बारे में जाना समझते हैं जैसे हम लोग अपने लें हम लोग ते लिद capital जादा Requatter तेम्परेचर नहीं तरह कि इस पेल ब्र चुके हैं अगर झान दो कि जाने में क्या होता है हमें घर्व थंडी लगती है इस संथा मॉसम है धंडी लग रही है अखिर्व थंडी लग रही है कि हमें ठंदी लग रही है घर्मियों में क्या होता है घर्मी लगती है अब इसके पिछे का रीजन भी आपको यहीं से मिलेगा देखो अब तो पता से जैदा कि केलविन में कितनापना हो गया कर गया अगर हमोरी घृटिक तेन्टी संशिब्स हिस्पन अगर हम बन्दे हैं रात वाल ऑला कंधस होता है यानि हमारी बॉड़ी हीट को एब्सॉब भी करेगी और हीट को रेडियेट भी करेगी लेकिन अबना करेगी रहित को हमारी बोड़ी हीट को रेट को हमारी बोड़ी है और हमारी बोड़ी ज Megalide को करेंगी तो हमारी क्या कर रही है लेकिन है कि क्योंकि हमारी जादा है और बाहर की कम है तो हमारी वॉटीक पर जुद्धर है वो जादा होगा यह यानि उस सर्जले तर दर है हमारी बोडी का वो जोगा अप शोशंस के दर से इसलिए हम लेकिन उससे ले तो हमारी बोडी की सीट चाएगी । क्या होता है रहा निकल जाओ अंदर क्या होता है तुम रोड में जाते हो तुम अंदर भी 37 बाहर जाओगे तो भी 37 होता था आंतर है कि बाहर नेटे जोफीर्था उसका तेंप्रेश तो बाहर जो इनर्डे नेकर रही थी अंधर उसको यह पर अंदर कि यहीं हमें थंडक में ऩशुस होती है ठीक है क्योंकि यहां पर क्या है वह एब्सॉर्ब भी करेंगी लेकिन जो रेट ओफ एमिशन है जो रेट ओफ एमिशन है वह बहुत जादा है रेट ओफ एब्जॉप्शन से कि यानि उत्सर्जन की जो दर है करें जो उत्सर्जन की किड़ गया कि बहुत जादा होगी की अफ्रोशन की दर से और कि इसलिए को थृट हमिए धंडतों में Scientists होती है ठीक है कि बाहर का ऐ त stalता बॉड़ी का तापरीडिशा थो और 272 0- ignore कुछ नहीं बाहर का दो तरह होता है जो सरावनिक होती है उसका तरह है कि अब हमारी बोडी क्या करेगी है हिट को रेडियेट कर रही है तो निए चीज में कर रही है उसी गुना जाता वो क्या करती है है अब्साइब कर रही है तो यह चीज तो हमें विंटर में रहे हैं और यह समर में क्या होता है कि इसका होता है इसको कम कर देते हैं एमिशन का दर कम होता है और बहुत ज्यादा होता है इसी लिए क्या होता है कि गर्मियों में अपने को करम मैसूस होता है इसी को क्या कहते हैं हम लोग रेडियेशन ओफ हीट उश्मा का विक्रण बात के लिए यहां पर इसको हम इस तरीके से सबसकते हैं जैसे माल लो का तीन एक्जांपल एक दो इक्जांपल से हमने इवर बॉडी के ही दे दिये बहुत असानी चाहिए यहां से समझ सकते हो और भ यह दूसरी बॉडी है यह इसरी बॉडी है ठीके यह बॉडी माल लो 10 दिग्री सल्सेस पर है सेम बॉडी 10 दिग्री सल्सेस पर है ठीके यहां पर एक्मोस्फेर गो है वो है 5 दिग्री सल्सेस यहां पर तो एक्मोस्फेर है वो है 15 दिग्री सल्सेस और यहां पर तो एक्म तो समस्सराइक याज़ दबी क्यों अब 10 डेगरी सेंटीगरेटश क से बॉड़ी Carmine से तो इसका बॉड़ी का तेम्पेटशा रहे हाएं कि यहीट अगर उड़ीएट करें रहे ह। यह भी बोडी हीट करते ही है यह बोडी का टेंपेशर अगर 0 Kelvin से जादा है तो वह हीट को रेडियेट करेगी बात इस पर आती है कि वह अब्सॉर्ब कितना कर रही है अगर जादा अब्सॉर्ब करेगी तो सो गराब मैसूस होगा काणर करेगी तुको ठादा ऐसको होगा दो स्कोब जर्ण कर पाएगी तो след कर पाएगी तो उसका अब्जॉप्शन होगा काम का Ground तो इसका अप्जॉब्शन क्या होगा जादा होगा ज़्यादा पर पाइजिसमें फांच बना देते हैं तो इसकी तुम्हें यहां से क्लियर दिखेगी है यहां पर इसको यह ज़्यादा है और इसे कम कर देते हैं तो यहां पर यहां पर क्या दिखराएं अपने को यहां दिखराएं कि रेट ऑफ एमिशन ज्यादा हो रहा है और रेट ऑफ अप्जॉप्शन कम है अप्जॉशन की दर ज्यादा है और अप्जॉशन की दर से यहां पर क्या दिखराएं यहां पर दिखराएं कि जो रेट ऑफ एमिशन है यहां पर चलो हिंदी में लिख देते हैं जो उच्छन की दर है उच्छन की दर क्या है यहां पर कम है अफ्शॉशन की दर से अफ्शॉशन की दर से यहां पर उच्छन की दर कम है यहां पर उच्छन की दर ज्यादा थी और पात करें इस तीसरे वाले फिगर पे तो यहां पर बॉडी का टेंपरेचर अट्मॉस्पर का टेंपरेचर दोन इसका मतलब है क्या बॉडी रेडियेशन को एमिट नहीं करेंगी बस अंतर इतना होगा कि जितना वह एमिट करेंगी उतना ही इसलिए बॉडी के टंपरेचर में कुछ भी फर्क चेंज नहीं आता है ठीक है यहां पर क्या हुआ कि जो रेट ऑफेमिशन है वो रेट इसलिए इत्시 कह नहीं होगा यहां पर बॉडी का क्या होगा क्योंकि बार्क में मैं तो बॉडी के लिए लेगी बढ़ बढ़ जाएगा और यहां पर क्या होगा तो बाहर से लेगी जब तक लेगी जब तक दोनों पर बढ़ बढ़ जाएगा और और यहां पी क्या होगा बॉड़ी के टेंप्रेचर में कुछ भी चेंज नहीं आई उसके तापमार में कोई भी परवर्थ सर्थ नहीं आई इसी को हम लोग कहते हैं रेडियेशन ही या उश्मा का विक्राइब अब नेश्ट इसमें टॉपिक है जो में इसका टॉपिक था व रेडियेशन अज्टी का मतलब है कि हर एक बॉड़ी जिसका टेंप्रेचर जीरो केल्वीन से उपर है जिसका तापमार जीरो केल्वीन से जाता है ऐसी बॉड़ी उश्मा का उचसर्जन भी करेगी और वो उच्पा का अफ्शोशन भी करेगी ठीक है देख डिपनिस कीश ष्थादा गो एक सर्जन के deliver Оगी कोसे बॉड़ी को परेगी तर्फ शेटन की निसाने अफ्शोशन के निसाना अफ्शोशन की दर जादा होगी जादा होगी तो अगर बüzik्षा घार बढ़ जाया और ऑग़ आपार का च. डाव yer. तो वो जादा एमिट करेगी तो उसका तेमपेचर घट जाएगा और अगर बादी का तेमपेचर और बाहर का तापमा एक समाने तो वो जितना उस अप्षशित कर लेगी तो उसके ताप्राम में कुछ भी अंतर नहीं होगा यह ग्रेटर दिंग का जिसान होता है यह लेस्ट आप परपर्टीज़ इसकी बात कर लेते हैं आप परपटीज ऑफ रेडेशन अनरजी यानि पुष्मा पुष्मा का विक्रण की विसेशता है अब देखो इसकी क्या क्या पॉपर्टीज है जो इसकी क्योंकि रेडिएशन अनरजी होती है है जो रेडियेशन होता है कि जो रेडियेशन होता है वो एक प्रकार्टा क्या होता है यह पड़ा था यानि जो विक्रण होता है वो क्या होता है कि विद्दुत चुंब की तरंगे ही होती है कि विद्दुत चुंब की तरंगे ठीक है इसका मतलब है कि जो इलक्तो मेंगनेटी वेज़ की पॉपपर्टीज होंगी वही इसके पॉपपर्टीज हो तो फिर अगर रेडियेशन इनर्जी या रेडियेशन ऑफ हीट क्यों बोला गया इसको वही लक्तो मेंगनेटिक वेव बोल देते हैं कि उस्टन फुस्त वांतर होगा वह अंतर ही इतना होता है कि जो इसकी वेवलंद होती है रेडियेशन अनर्जी की वह डिफर करती है इलक्तो मेंगनेटिक वेव इतना होता है कि जो रेडियेशन अफ हीट होता है ठीक है यह इसकी वेवलंद में डिफरेंस होता है यह एक प्रकार्स अज्टों मतलब यह स्पेक्ट्रम होता है उसी में कहीं न कहीं आती है बस इतना होता है कि विजिवल लाइव से इसकी जो वेवलंस है वो डिफरेंट होती है इसलिए यह विजिवल लाइट भी क्या है एक लग्तो मैंगनेटिक वेव है ठीक है दिरश्य पकाश तो सबसे पहले अगर ब हाँ वट्वक इसको पढ़्णा होता है को हिस्कों अप्रेव होता है जीसको वह пог ketchup क्या मौने बेटिवल लाइट है करें मौनम की परतिव जिसकर होती- इपनी इसकी इतनी होती सं चाहां तक लाइग करती Apollo क्यों ही इसका मतला है कि इस तरफ लेंडा है वह बड़ की सभ्वण घृष्वेण कि दिरिश्य प्रकाश कि अगर लंदा इस तरफ बढ़ आया यह विजबल लाइट होती है इधर विजबल लाइट होती है वह चार हजार से 8000 इंग स्ट्रॉम है इसका मतलब है कि 4000 पर क्या होगा वाइलेट होगा और रहता है और यह सबसे ऊपर क्या होता है तो वी आई टिको तोlus आपके-डे, B I B G Y O R इसकी 残ंग वेवलन्द होती है वो लगभग 4000 एंगे स्टॉंम उसको हम लोग ले लते हैं ठीक आफुचली में तो लगभग इसकी 3800 एंगे स्टॉंम होती है इसकी वेवलन्द होती है वो को हम लोग 8000 एंगे स्टॉंम ले लेते हैं जबकि एक्षिली में इसकी रहती है अठाट तो इन श्रॉप तो इस तरीके से जो बेवलंग होती है तरंग धायर जो होती है वह बढ़ती है वह वह प्रावैजनी तरंगे अल्टा वालट यानि जो अल्टा वालट होता है उसकी वैलट जो होती है वह वालेट से कम होती है वालेट से कम हती है तो यहां जो अश्योंतों होगा यह अआपका रेड होगा यानि तरंगे नि यह रचनाहर यानि रड़ के और ऊपर जाएंगे हम यहां पर लेंदाए से बाद आए तरफ से बर्ड ही अपनी पीचे से उपर या लेट से राइट की तरब तो यहां में प्रेकार और से इसे प्रेट लुपर तो यहां पर इंफराएंट का विजबल लाइट भी एक लक्तो मेंगनेटिक वेवेवें इंफरा रह गया यह अंतर जो इसको अभी हम लोग को पढ़ना है यह अपने को देखना है तो जो रेडियेशन और जी ऊश्मा का विक्रण होता है हो लाइड करता है यहां पर कहां पर इंफ्राराइड रिजन में यह होती है रेडियेशन अनर्जी यह रेडियेशन अनर्जी होती है उसकी वेवलेंद विजिवल लाइड से जादा होती है ऑज दिरिश्ट प्रकाषी से जयादा होगी ति उसकी वैद्वी हो जो एपप नीचे युग कि इसकी वल्ब विज्ब लायट से जादा होती है कि ऑथ हजार खत dru outfits आए खतम हो जाएगी इसकी 8000 से जादा होगी त्हेकि है यह कहां पहें नाहें करता है यह इंफिरारड इंफिरारड इसको क्या करना है यहां पर उश्मा का उच्षर्जन होना है इस होनी है यहां पर इंफ्राइड रीजर में ही हीट का रेडियेशन होता है यहां पर दिखता है किसी वी चीज को गरह में देखना होता है तो विजिवल लाइट में आता है वो इंफ्राइड वीजर में लाई करता है जिसका जो वेवलंग होता है आठ गार एंगेस्ट्रॉम से जादा होता है तो यह इंफ्राइड रेडियेशन में लाई करता है और यहां कि क्या होता है कि एड का होना है अगर होना है हीट का अगर होना है तो हमाने के इस रेडिया करेंगा वह लाई करेंगा आपका इंफ्राइड रिजन में लाई करेंगा यह बात यहां अगर उश्मा का उसरजन होना है तो वह कहां पर होगा आपका इंफ्रारेड रेडियेशन में होगा और अगर हमें दृष्ष्ट प्रकाश की बात करनी है तो वह कहां पर होता है पूरे तरग धैर का तो स्प्रक्ट्रम होता है उसमें इस चीज को हम देख सकते हैं के लिए होगी बात यहां पर आगे चलते हैं इसकी कुछ और पर्पर्टी के बारे में बात करते हैं कि अगर कि इसकी कुछ और पर्पर्टी के बारे में बात करते हैं तो क्योंकि यह भी एक होती है इसको तो बहुत असाली से गूगल में धूर सकते हैं इंफ्राइड रेडियेशन की वेवलें कितनी होती है कहां से कहां तक लाइड करती है तो इसकी वेवलें कहां से कहां के बीच में लाइड करती है आप हमें जुरूर बताईएगा नहां नेक्स्ट क्लास में फिर इसका जवाब आपको दे देंगे कि इंफ्राइड रेडियेशन की वेवलें कहां से कहां के बीच में लाइड होती है अब दूसरी क्या हो गए क्योंकि यह भी एक लक्टो मेंगनेटी वेव है तो इसका मतल होती है जो विजिवल लाइट होती है वह सीधी रेखा में चलती है अना इस्टेट लाइट में चलती है उसी प्रकार से यह जो रेडियेशन होता है अगर हम देखें कि जो इलक्टो मेंगनेटीव होती है जीपनी तरंधायर हो कि इसब व्यवाहती है अंख टुर लाक्र मेंधव क्यादो से चाये चाये घूर होती है है उसकी भी व्लाश्टी कितनी हो जाएगी अपनी त्री इंटू टेंगी पावर एट मीटर पर सेकंड ठीक है और अगर हम बात करें कि जो इलक्तो मेंगेटिक वेव होती है उसको कोई भी मीडियम नहीं चाहिए होता है प्रोपोगेट करने के लिए उसी तरीके से जो रेड हीट होती है उसको भी कोई भी मीडियम नहीं चाहिए होता है उस प्रोपोगेट कराने के लिए यानि एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए नो मीडियम रिक्वाट जैसे कि आप लोग को याद होगा कि हम लोगों ने किसले लेक्षर में जब सोलर रेडियेशन की बात क क्या है यहां निर्वाथ का मतलब है कि यहां में मीडियम नहीं है तब भी सोलर रेडियेशन संसे अर्थ में आ रहा है ना संसे अर्थ में अपने को रेडियेशन मिलना इसका मतलब है कि जो रेडियेशन हीट होता है वो बिना किसी मीडियम के भी ट्रवल कर सकता है एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है इसके बाद उसमें एक और इस बाटन को पर्टी है क्योंकि इतने भी लग्त्रोमेटि अटेग difference होता है interferent होता है moonlight Christians का phenomenon होता है diffraction का phenomenon होता है इसमें यह थारे अठीशन होते हैं तो इसमें यह सारे रांन है बाकाव से उखना इसमें अब जूब हिव्लेक्षन को हम लूग क्या कहते है परावर्तन कि अपषखे अपबार्तन हिंदी वालों के लिए घंदा दनलिगी निए इंगिस वालों के लिए साकर किया इह अपबार्तन इंटर करेंश क्या होता है अपना व्यति करण दुरुवी करण नहीं व्यति करण पोलाइशन होता है दुरुवी करण और डिफ्रेक्शन होता है अपना विवर्तन यह सारी पढ़ी है और अप्टेक्स में आपने इन सारी दिजों को पढ़ा होगा ठीक है तो यह सारी फिनॉम्न यहां पर भी देखने को बिलते हैं किो सब्रस्बी सब्सक्राइब पत्र 예有 इंसीविटी और ड्सापिविटिविट्व Corn यह उसारे सब्सक्राइब को एक एक करके सारे टॉपिस उठा रहा है आपके ही स्वेवस्थे यानि अफ्शोष शक्ति ठीक है तो एक चीस्ता को यह पढ़नी है जॉप के पावर दूसरा क्या पढ़ना है एमिसिस पावर यानि उत्सर्जन शक्ति उत्सर्जन शक्ति देखते ही कैसी होती है अब शोषन शक्ति और उत्सर्जन सक्ति का मतलब क्या है कि हां कोई भी बॉड़ी होती है तो ऑफ्शोषित भी करती है और साथ ही साथ वही बॉड़ी उत्सर्जित भी करती है ठीक है तो इसका मतलब है कि अफ्शोषन सक्ति और उस्सर्जन सक्ति वही चीजों के जो भी हम लोग ने पड़ा है अभी अपने दर के बारें पड़ा था कि कितनी रेट से हैं a mission हो रहा है एक है किते लीड सेاب्द्स हो रहा है घ्ण हम इसको चोड़ा elevate वह सकति क्वी कि हो इस साथ उतारा है कि लगाकि डीड को कर दें है अम से तहसे हैं को है ये बॉड़ी पर कुछ विकरण है हो डाले भज़ है इस बॉड़ी पर कुछ लिटयस को एंशिटा गये हैं किया यह बॉडी सारा इंदर अप्षोस्च कर लेगी माथ ऐस सासल आपकॉषग नथ नए इनलों कुछ अप्जुप करेगी अपने अंदर और कुछ क्या करेगी अगर इसमे डाले गए तो कुछ तो इसमेद्ध कर देगी को और कुछ ही ट्रांस्मिट कर देगी यह बास के लिए रही यहां से आपक्तित विक्रण इसको आपक्तित विक्रण को कहते हैं आपक्तित विक्रण यह बात यहां पर क्लियर है एक दम कि वह सारा तो नहीं अपने अंदर करेगी कुछ पढ़ा ऑफे और और निकाल तो यह canustik कर देगी यह बचा हुआ होता है Part feeling क्या हो गया अफटी कर दिए परवर्तन हो गिया यहां है हम पर कि परावर्तन कि यहां रिख्लेक्शन हो गया मतलब परावर्तन हो गया और यहां पर कर दिया ट्रांस्मेट का मतलब हो गया आपका आप वर्तन कि अब गड़तन है कि अब होती क्या है अब क्या उसमें से होचमें कि परेचर ने हैं लुटाट किया कि इतना सब्सक्राइब करेगी फजोगएक तरद्साइएशन कितना उसने आप्जोग किया यही क्या होता है कि अग्जोग्त पावर है कि इसी को बोलते पावर और इसको रेप्जेंट करते हैं एलम्डा से कि लिरे बद कि जितना हमने डाला उसमें से कितना बॉडी रे एबजॉर्व किया बचब उसने या रिफ्लेट कर दिया या टांस्मेट कर दिया तो कितना उसने एबजॉर्व किया वह होता है आपका क्या एक अब आगे देखते हैं जरा इसका मतलब है कि वह बहुत जादा है इसका मतलब है कि अप्शोशित अप्शोशित शक्राइब इसका मतलब है यह अगर जतना इसका मतलब है इसका मतलब है तो यह कब होगी जब है जब है यह एक जाप्शन रेडियेशन पर नीचे करें इसका मतलब है इसका मतलब है इसके बराबर हो जाएगा इंसिडेंट रेडियेशन के बराबर हो जाएगा उसकेस में हम कह सकते हैं जो बॉड़ी का यह लंड़ा होगा वह कितना होगा बनेंगा लेकिन जब जितना हमने उसको दिया आप अस्तित विक्रट उतना ही उसने क्या थिया पूरा पूरा का पूरा कुछ बाहर नहीं हुआ कुछ रिफ्लक्ट नहीं हुआ कुछ ट्रांस्मिट नहीं हुआ तो ऐसे केस में जो एलंड़ा होगा वह कितना होगा बन हो जाएगा अच्छा यहां पर मैंने एलंड़ा क्यों लिखा हुआ है इसका मतलब अभी तुम्हें इसका जितना ऊसले इसका निकाल दिया क्या वहीं क्या हो जाएगा उसका मिसेज पावर होगा तो अगर अब लोग आएगा मिसेज पावर की जितना वाड़ी को हमने दिया लोटा इंसिदेंट रडीयेशन जो भी हमें बोडी को दिया विदिये इंसें एमिट कर दिया एमिटर्ड इसका रेशियो वता है इसी को अमनों क्या बूलते हैं के लिया रेवर कि इसी को बोलते हैं में इसकते को सर्जन शक्ती 2 एक गांद 1 याई लन्ड की बात करें तो मतलब होता है कि जिस वेवलंट के लिए यह बात हो रही है क्योंकि जो भी डेडिएशन डाला जाएगा वैस बॉडी पर जो भी डेडिएशन डाला जाएगा उस रेडिएशन का कुछ न कुछ बेवलंट होगा याशन' तरंग दहरोगी उस्विक्रंड की कुछ ना कुछ क्या होगी लैंडा वोगी वेवलंद होगी ठीक है तो जिस वेवलंद का रेडियेशन हम डाल नहीं है तो जिस रेडियेशन काater डालते हैं इस Low पर करंगदायर का विकरण हम डालते हैं इस बोडी पर वही उसी के लिए हम यह लंडा का इस्तिमाल करते हैं तो वह लंडा मतलब इतना अशोशित हो रहा एलंडा मतलब जितना उस्थाजित हो रहा है है इसे पावर हो गए अब रहर टिक नडर टॉपिक है आप सब्लैंट है क्या होता है अगर हम ब्लैक बोड़ी की बात करें ब्लैक बॉड्य मतलब है क्रश्न पिंढे क्रिश्न का भी लिखा हुआ है कि ब्लैक बॉडी क्या चीज़ होती है ब्लैक बॉडी को मतलब है ऐसी बॉडी जिसको हमने जितना भी रेडियेशन दे और सारा का सारा रेडियेशन क्या करें खुद के अंदर अब्सॉर्ब लिए अवशोशित कर लिया ऐसी बॉडी क्या होगी ब्लैक बॉडी के लिए तो अब हम लोगों कि ब्लैक बॉडी के लिए यह रही तब अरही क्या हुआ है अबसॉर्ड हो गया इसको जितना देते जाओंगे हो के लाओ लाओ अब कुछों वापस क्ने है सब फुदमें अबसॉर्ब कर लेंगे सब फुद में अबसूशित कर लेंगे हैं अबसूए होती इता है वान होती है जो ब्लैक बॉड़ी होती है उसमें कुछ भी परावर्तन नहीं होता है कुछ अफ्शूर्शित होता है यह जो जितनी भी डार्क बॉड़ी होती है वो सब ब्लैक बॉड़ी होंगी ठीक है डार्क बॉड़ी कहलो यह क्योंकि जो डार्क का लाउर होता है वो सब कुछ अब्सक्राइब करें तो वह क्या करता है सब कुछ अब ज्यान दो गर्मियों में कौन से रंक कपड़े भेंटे हैं सफेट तो और जारों ने काएं किंए ऐसा है जार्क बॉड़ी होता है डार्क बॉड़ी होता है कि उसके इंदर जो भी रेडियेश्थन उसको दिया रहता है वो सब कुछ ऑब्र कर लेता एक्शोषित कर लेता है और इसलिए हम लोग जाड़े में क्या करते हैं डार कलर की कपड़े पहनते हैं अब गर्मियों में लाइट कलर की कपड़े पहनते हैं ताकि जितना भी रेडियेशन पढ़े सूरस से हमको मिले सब हमाई कपड़े क्या करें उसको अश्योशित कर ले और हमें ठंडी महसूस नहीं लेकिन गर्मियों में क्या होता है कि वह थंडी कि चाहिए है ना तो गया करते हैं हलके रंग की कपड़े पहिंते हैं काकी जितनी भी लाइट पढ़े हमाई कपड़े पे वह सब रिफ्लेक्ट हो जाए परावर्तित हो जाए जो भाई वापस हो हमको नहीं चाहिए तुम तो जिससे हमें गर्मी मैसूस नहों इसलिए डार कलर की कपड़े तुम से उसकी शक्ती जादा होती है екws लायडी चाहिए उनmm जन्ट होत पूछा रहेगा तो आप उसको यहां से करड़ करके बता सकते हैं इसका मतलब ब्लैक बॉड़ी के लिए कितना होता है अब मेरा यह प्रशन आप से है कि हम लोग उन्हें पठा था कि ब्लैक बॉड़ी जो है वह सब जी तरह भी उसमें आता है वह सब क्या करती अफ्शोशित सब अपने में अब्सक्राइश करती है वह सब क्लेक बॉड़ी हो घुए होता है वह यह ब्लैक बॉड़ी हो गया है दो रसफैसर्ब्स कई है तो ब्लैक डॉड deuकर है ब्लैक भाड़ी न्लें पर्फेक्ट ग्जाम्पल है ब्लैक बॉड़ी का सन भी क्या है यह ब्लैक बॉड़ी है फिर कोशन यह उठता है कि सूरज तो हमें विक्रण रेडियेशन देता है यह तो फिर यह ब्लैक बॉड़ी कैसे होगे यह काला तो है नहीं सूरज काला तौशन चाली होती है वह ब्लैक बॉड़ी होती है तो सूरज काला नहीं होता है फिर यह ब्लैक बॉड़ी क्यों होता है और यह तो अपहीं अग्जा। करता है लो बहुत है लो जाड़े जाड़े करो फिर यह ब्लैक बोडी क्या से हो गया क्या से एक परफेक्ट इग्जामपल होता है नेटजी को क्या करता है डेडियेशन एनर्जी को करता है तो फिर यह कैसे ब्लैक बोडी हो गया इसका मतलब है जो ब्लैक बोडी होती है वो एनर्जी को अफ्शोशित कर सकती है और अगरए अगरए यह को रेडियेट कर रहा है इसका मतलब है इसमें कहीं ना कभी एनर्जी को अफ्शोशित किया होगा कभी तो रीडेट कर रहा यानि कभी ना कभी सूरज चाचु सूरज चाचु में इनर्जी को अक्षोषित किया होगा और आज वो क्या कर रहे हैं उस एनर्जी को रेडियेट करें बहार निकालें वैसे सन में फिनॉमिना होता है इस सुरज में इनर्जी जन्रेत होती है ठीक है उस वही एनर्जी क्या करता है इसकी वजह से पर्फेक्ट एक्जाम्पल होता है ब्लैक बॉडी का क्लियर यह बात यानि सन जो होता है वह हर प्रकार की जो लाइट होती है यानि हर वेवलेंग हर तरंग धैर कर जो विक्रण होता है रेडियेशन होता है उसे क्या करता है उसेगहिशन होती है है और सन से हमें रेडियेशन भी मिलता है यह से हमें विजबल लाइट भी मिलता है और इसी जहां में इंफ्रारड रेडियेशन भी बिलता है जो की उश्मा को पैदा करता है और यहां से द्रिश्य होता है क्लियरे बाद सूरत चाचु दोनों कीज़े हमको बिलते हैं कि इसका मतलब है कि एक यह सं हमें ईकुन सर्जक क्ट तो सने जोक्तर वहां कर रहें Ceil्व कर सब्सक्राइब और अगर यहांसा और अगर आप फो करेंगे और अगर है गंदा ग्रहन करेंगे खराब ग्रहन करेंगे तो खराब चीज आप बाहर निकालेंगे यह बात यहां पर मैंने ब्लैक बॉड़ी से रिलेटेड जितने भी तत्थे से वह सारे आपके सामने थोल का रहती है लेटेय के लिए फफ हेँ गुलेक बॉड़ी एक ब्लैक बॉड़ी है काडल दुप बैक बॉड़ी एंदिली फर्वैक बॉड़ी हम स なनंको ही कहते है ठीक है नेक्ट ँमारा झो हिए सब्सक्रिक ऑर मेजह करिद दृट नेbr की Bonny इसको यह पर चूशार को का नियम को आपको कि इसके बादेकर पर इसको स्चिफन श्लाव को है और आपका नेकार क & पर इसके बार तक tota बोड़ desc Chrono तक हमनों नेस्ट लेक्शर में कल लिया क्या हमसे तो ब्लैक बॉड़ी होती है उसका ये लम्डा जो होता है कितना होता है कि मिलते हैं नेस्ट लग क्लास में अब